मेष राशि वालों ने जो अपने लिए टारगेट सेट कर रखे हैं उनको अचीव करना इतना आसान नहीं है, बहुत ज्यादा हार्ड वर्क है, तब जाकर आप अपना गोल अचीव कर पाएंगे। वृषभ राशि वालों के लिए भी आज बहुत ज्यादा मेहनत का दिन है, आपको बहुत सारी चीजों के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा है। आज आप बिल्कुल आराम के मूड में हैं, आपको बैठे-बैठे हर चीज अवेलेबल होगी। अगर आपके यहाँ कोई गुड न्यूज आने वाली है, कोई नया मेहमान आने वाला है, तो बहुत पॉसिबल है कि गर्ल चाइल्ड का आज आपके पर घर में आगमन हो। कर्क राशि वाले आज बहुत ज्यादा मॉरली सोच रहे हैं, किसी भी प्रकार का कोई इनजस्टिस बर्दाश्त नहीं करेंगे, कोई भी प्रकार का डिफरेंस किसी के भी बीच में आने नहीं देंगे। अगर आपका किसी प्रकार का कोई केस चल रहा है और रिजल्ट्स आने के लिए वेट कर रहे हैं तो फेवर में रिजल्ट्स आएंगे। सिंह राशि वाले आज फिनेंशियल प्लानिंग में लगे हुए हैं, बहुत सारा हिसाब किताब जोड़ तोड़ कर रहे हैं, फिनेंशियली फ्यूचर बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनाने की कोशिश में लगे हैं। कन्या राशि वाले आज बहुत बैलेंस्ड है, बहुत स्पिरिचुअल है, पूजा पाठ में बहुत मन लगेगा, बहुत शांत हैं आज, बहुत सारी चीजों के बारे में विचार कर रहे हैं। तुला राशि वाले आज किसी प्रकार का कोई मूवमेंट के बारे में सोच रहे हैं। हो सकता है आप कहीं बाहर जाने के बारे में प्लान कर रहे हो, नफा नुकसान सब सोच करके बहुत रैशनल डिसीजन ले, ले रहे हैं। आज आपका दिन और आपका दिमाग दोनों ही बहुत बैलेंस्ड है। वृश्चिक राशि वाले आज बहुत ही ज्यादा इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी से कांटेक्ट में आएंगे। ये इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी आपके फ्यूचर में जाकर बहुत मदद करेगी। धनु राशि वाले बहुत कुछ अचीव करना चाहते हैं और एकदम रफ्तार में हैं। जो भी उन्होंने अपने लिए गोल सेट कर रखे हैं उस गोल को अचीव करने के लिए बाय हुक और क्रुक, चाहे जो रास्ता अपनाना पड़े, वो उस गोल को अचीव करने के लिए आज पूरी तरीके से डेडिकेटेडली लगे हुए हैं। मकर राशि वालों का दिन आज बहुत ही अच्छा है। आज आप बहुत सारे काम कर सकेंगे, यानी मल्टीटास्किंग डे है आज आपका। आप बहुत सारी चीजों को हैंडल कर पाएंगे और हर एक चीज को उतनी ही एफिशिएंटली हैंडल करेंगे। कुंभ राशि वाले बहुत सारी चीजों को अचीव करने की फिराक में हैं। आज सारी चीजें आपको अचीव होंगी, लेकिन इतनी जल्दी नहीं। आपको उन चीजों को अचीव करने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ेगी। ये भी पॉसिबल है कि जब तक आप अपने गोल्स को अचीव कर सके, शायद उसकी इंपॉर्टेंस आपके लिए थोड़ी कम हो जाए। मीन राशि वाले आज अपने बचपन के दोस्तों से मिल सकते हैं, अपनी दादी नानी वगैरह से मिल सकते हैं या फोन पे बात कर सकते हैं। किसी प्रकार से अपनी पुरानी चीजों से कनेक्ट होंगे और इन चीजों से कनेक्ट होकर आपको बहुत खुशी मिलेगी। इससे ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे कमेंट में मेंशन कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिए हुए मेरे नंबर से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.